Animal की दीवानगी को मिला नया मुकाम, इन दो देशों में बनी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली इंडियन फिल्म। बॉलीवुड की एक्शन थ्रिलर मूवी animal की दीवानगी खत्म होने का नाम नहीं ले रही। संदीप रेड्डी के डायरेक्शन में बनी ये फिल्म भारत ही नहीं देश के बाहर भी तहलका मचा रही है। अब इसने एक नया रिकॉर्ड दर्ज कर लिया है। सोशल मीडिया पर animal the film ने ये जानकारी साझा की है कि animal movie ऑस्ट्रेलिया और कनाडा में अब तक की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली मूवी बन गई है। इससे पहले ये पोजीशन शाहरुख खान की फिल्म पठान के नाम थी। एक रिपोर्ट के मुताबिक animal फिल्म ने रिलीज के 16 दिनों के भीतर ऑस्ट्रेलिया में लगभग 4.75 लाख ऑस्ट्रेलियन डॉलर और कनाडा में 4.135 हजार कनाडाई डॉलर की कमाई की है। बता दें कि सिनेमाघरों में इस फिल्म को आए 18 दिन हो चुके हैं और अभी भी बड़ी संख्या में लोग इसे देखने के लिए सिनेमाघरों में पहुंच रहे हैं। रणबीर कपूर और बॉबी देओल की ये फिल्म 1 दिसंबर को फिल्म सैम बहादुर के साथ सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। रणबीर और बॉबी की ये फिल्म हिंदी के अलावा तमिल और तेलुगु भाषा में भी रिलीज हुई है। तमिल भाषा में मूवी का कलेक्शन ठीक ठाक रहा, लेकिन हिंदी और तेलुगु में फिल्म ने जमकर कमाई की है। बता दें कि रविवार यानी 17वें दिन फिल्म की कमाई 13.5 करोड़ के आसपास रही और सोमवार को भी अच्छी चली। कहा जा रहा है कि अब तक यह हिंदी भाषा में 469.79 करोड़ की कमाई कर चुकी है। सिनेमाघरों में और कमाई करने के लिए animal movie के पास बस 3 दिन बाकी हैं। साल के खत्म होने के साथ ही शाहरुख खान की डंकी और प्रभास की सलार फिल्म क्रिसमस के मौके पर रिलीज होने वाली है। ये फिल्में 22 दिसंबर को सिनेमाघरों में दस्तक देंगी। तो इस विषय में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और बॉलीवुड से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Reporter जी।